Welcome to YouTube channel GK GS with Manish sir. आज 18 जुलाई 2023 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे मिलेगा आपको, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय जूलॉजिकल उद्यान नई दिल्ली में कब विश्व सर्प दिवस मनाया है साथियों? तो ये मनाया गया 16 जुलाई को। साथियों राष्ट्रीय जूलॉजिकल उद्यान साथियों कहाँ पर है? नई दिल्ली में है और इसने विश्व सर्प दिवस मनाया है। कब मनाया है? तो 16 जुलाई को मनाया है साथियों। अब इस महीने में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए? तो चार्टेड अकाउंटेंट डे 1 जुलाई, राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस 1 जुलाई, राष्ट्रीय डाक दिवस 1 जुलाई, विश्व खेल पत्रकार दिवस 2 जुलाई, अज्ञात फ्लाइंग ऑब्जेक्ट दिवस 2 जुलाई, अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्ति दिवस 3 जुलाई, विश्व जूनोस दिवस कब मनाया गया? तो 6 जुलाई को मनाया गया साथियों। विश्व चॉकलेट दिवस 7 जुलाई, विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई, विश्व पेपर बैग दिवस 12 जुलाई, अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस 12 जुलाई, वर्ल्ड यूथ स्किल डे 15 जुलाई और विश्व अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस कब मनाया गया? तो 17 जुलाई को मनाया गया साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में चर्चा में रहा कास पठार किस राज्य में स्थित है साथियों? तो साथियों ये कास पठार जो है आपका ये महाराष्ट्र के सतारा जिले में है। अब ये महाराष्ट्र में साथियों है, देखो ये कास पठार जो साथियों आपका है ये कोयना वन्यजीव अभ्यारण्य से सटा हुआ है। कौन से वन्यजीव अभ्यारण्य से सटा हुआ है? तो कोयना वन्यजीव अभ्यारण्य से साथियों। और ये है कहाँ पर? महाराष्ट्र में। तो महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? रमेश बैस। महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री कौन है? एकनाथ शिंदे। यहाँ पर राज्यसभा 19 है और लोकसभा 48 है। चंदोली राष्ट्रीय उद्यान, लोनार वन्यजीव अभ्यारण्य, गढ़चिरौली वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो महाराष्ट्र में है। मुक्ताई भवानी वन्यजीव अभ्यारण्य महाराष्ट्र में है। Tata institute of fundamental research का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मुंबई में है। भारतीय भूचुंबकीय संस्थान का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। छत्रपति शिवाजी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मुंबई में है। केंद्रीय कपास अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो नागपुर में है साथियों। नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ है? पुणे में। इंडियन सिक्योरिटी प्रेस पुणे में है। भारतीय मौसम वेधशाला पुणे में है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो मुंबई में है साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, नोमैडिक एलिफेंट 2023 सैन्य अभ्यास का आयोजन भारत और किस देश के बीच हुआ है साथियों? तो साथियों इसका आयोजन होगा उलान बटोरे में, जो मंगोलिया की राजधानी है, और ये नोमैडिक सैन्य अभ्यास भारत और मंगोलिया के बीच होता है साथियों। अब मंगोलिया की कैपिटल क्या है? तो उलान बटोर।
मंगोलिया की करेंसी क्या है? मंगोलियन तुगरिक साथियों। अब महत्वपूर्ण सैन्य अभ्यास हैं जो साथियों प्रत्येक वर्ष होते हैं। तो देखो, वर्ल्ड कुरुक्षेत्र सैन्य अभ्यास भारत और सिंगापुर के बीच हुआ है। सिन्यू मैत्री सैन्य अभ्यास भारत और जापान के बीच। धर्म गार्जियन सैन्य अभ्यास भारत और जापान के बीच होता है। डस्टलिक सैन्य अभ्यास भारत और उज्बेकिस्तान के बीच। वीर गार्जियन सैन्य अभ्यास भारत और जापान के बीच। वरुण सैन्य अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच। गरुड़ सैन्य अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच होता है साथियों। काजिंद सैन्य अभ्यास भारत और कजाकिस्तान के बीच। नसीम अल बहर सैन्य अभ्यास भारत और ओमान के बीच होता है। हरिमौ शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और मलेशिया के बीच। ऑस्ट्रा हिंद सैन्य अभ्यास भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच। गरुड़ शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और इंडोनेशिया के बीच। टाइगर ट्रंप अभियान भारत और अमेरिका के बीच। और टाइगर श्रॉफ सैन्य अभ्यास बांग्लादेश और अमेरिका के बीच साथी। वज्र प्रहार सैन्य अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच। उदार शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और मलेशिया के बीच होता है। अल नगाह, ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अल नगाह सैन्य अभ्यास होता है भारत और ओमान के बीच। साथियों, ओमान की कैपिटल क्या है ये बतानी है कमेंट बॉक्स में आपको। अब अगला प्रश्न आपका है, इंडिया मोबाइल कांग्रेस 2023 का आयोजन कहाँ हुआ है? तो साथियों ये हुआ है प्रगति मैदान में। और प्रगति मैदान कहाँ है? तो नई दिल्ली में है। ताल कटोरा स्टेडियम भी नई दिल्ली में है साथियों। नई दिल्ली में आपका telecom regulatory authority of India का हेडक्वार्टर है। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन और बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। Oil and natural gas corporation का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। Table tennis federation of India का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। साथियों, table tennis federation of India की पहली महिला चेयरमैन कौन बनी है? तो ये बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो नई दिल्ली में है साथियों। और दिल्ली है यमुना रिवर के किनारे। आगरा और मथुरा भी यमुना रिवर के किनारे है साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, हरेला पर्व 2023 किस राज्य में हुआ है? तो हरेला पर्व साथियों हुआ है उत्तराखंड में। और आपको बताना है आज कमेंट बॉक्स में उत्तराखंड के बारे में आप क्या-क्या जानते हो उत्तराखंड के बारे में साथियों, क्योंकि मैंने कई बार आपको बताया है। अब साथियों महत्वपूर्ण महोत्सव है, जैसे कि ओनम महोत्सव केरल में हुआ, बितास्ता महोत्सव जम्मू कश्मीर में हुआ, खरांची उत्सव त्रिपुरा में हुआ, आम महोत्सव लखनऊ में हुआ, सरहुल महोत्सव कहाँ हुआ? तो झारखंड में हुआ साथियों सरहुल महोत्सव। अंबुबाची मेला असम में, लेवेंडर फेस्टिवल जम्मू कश्मीर, आदि महोत्सव नई दिल्ली, आदिपुरम महोत्सव तमिलनाडु, राष्ट्रीय संस्कृत महोत्सव कहाँ हुआ? तो मुंबई में हुआ साथियों। खजुराहो नृत्य महोत्सव मध्य प्रदेश, ऑरेंज फेस्टिवल कोहिमा, अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव अहमदाबाद, गंगा सागर मेला कहाँ हुआ? तो पश्चिम बंगाल में हुआ साथियों।
मेला माघी हुआ पंजाब में। विज्ञान साहित्य महोत्सव कहाँ हुआ? तो भोपाल में हुआ साथियों, और भोपाल में है भोज सरोवर अर्थात भोजताल झील। अवतार महोत्सव राजस्थान में। परशुराम कुंड महोत्सव अरुणाचल प्रदेश साथियों। स्वर धरोहर महोत्सव नई दिल्ली। लोसर महोत्सव लद्दाख, और लद्दाख में एक नेशनल पार्क है उसका नाम है हेमिस नेशनल पार्क। हॉर्नबिल महोत्सव नागालैंड। नुआखाई महोत्सव कहाँ हुआ? तो ओडिशा में हुआ साथियों। बुथुकम्मा फूल उत्सव तेलंगाना में हुआ। राष्ट्रीय जनजातीय नृत्य महोत्सव रायपुर। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव कुरुक्षेत्र। संगाई महोत्सव कहाँ हुआ? तो मणिपुर में हुआ साथियों। और अमूर फॉल्कन फेस्टिवल कहाँ हुआ? तो ये भी हुआ साथियों मणिपुर में। सरस फूड फेस्टिवल कहाँ हुआ? तो ये हुआ नई दिल्ली में। सिथन स्नो फेस्टिवल हुआ जम्मू कश्मीर में, और जम्मू कश्मीर में काराकोरम दर्रा है। खीर भवानी मेला कहाँ हुआ? जम्मू कश्मीर में। डल झील, वुलर झील, बैरीनाग झील, मानसबल झील, शेषनाग झील और अनंतनाग झील कहाँ है? तो जम्मू कश्मीर में है साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, किस कंपनी ने भारत की पहली अंतर्राज्यीय बिजली परियोजना शुरू की है साथियों? तो अडानी ग्रुप ने अभी हाल ही में भारत की पहली अंतर्राज्यीय बिजली परियोजना की शुरुआत की है। अब अडानी ग्रुप ने साथियों कहाँ पर किया है? तो देखो, अडानी ग्रुप ने भारत के झारखंड के गोड्डा में स्थित अदानी पावर के ultra super critical thermal power plant में भारत की पहली अंतर्राज्यीय बिजली परियोजना की शुरुआत की है। अब झारखंड के गोड्डा जिले में किया है साथियों। तो झारखंड की राजधानी क्या है? रांची। झारखंड के गवर्नर कौन है? सीपी राधाकृष्णन। साथियों झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? हेमंत सोरेन। यह इस झारखंड की स्थापना हुई थी बिहार से अलग होकर के 15 नवंबर 2000 को, और यहाँ पर राज्यसभा 6 है और लोकसभा 14 है। पलामू अभ्यारण्य, बेतला राष्ट्रीय उद्यान, बेतला या बेतवा, ये कहाँ पर है? तो झारखंड में है। पालकोट वन्य जीव अभ्यारण्य, दालमा वन्य जीव अभ्यारण्य, पारसनाथ वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो झारखंड में है साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस राज्य में अंतर्राज्यीय चेक पोस्ट पर कैशलेस भुगतान सेवा की शुरुआत हुई है? तो कैशलेस भुगतान सेवा की शुरुआत हुई है आंध्र प्रदेश में साथियों। कहाँ पर हुआ है? तो आंध्र प्रदेश में हुआ है। अब आंध्र प्रदेश में हुआ है तो आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? अमरावती। आंध्र प्रदेश के गवर्नर कौन है? एस अब्दुल नजीर। और आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? वाई एस जगनमोहन रेड्डी। यहाँ पर राज्यसभा 11 है और लोकसभा 25 है। श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान, पुलिकट लेक वन्यजीव अभ्यारण्य, नागार्जुन सागर श्रीशैलम वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो आंध्र प्रदेश में है। पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। फलों के उत्पादन में प्रथम राज्य आंध्र प्रदेश है। आंध्र प्रदेश ने विनाइल के बैनरों पर प्रतिबंध लगाया है।
इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने देश का सबसे छोटा रॉकेट आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से किया है साथियों। और भारत की पहली मुस्लिम शिक्षिका फातिमा शेख है, जिसके योगदान को आंध्र प्रदेश ने अपने स्कूल में एक पाठ के रूप में शामिल किया है। मूलापेटा पोर्ट कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। विजाग टेक पार्क की आधारशिला कहाँ रखी गई है? तो विशाखापट्टनम में रखी गई है। कहाँ? तो विशाखापट्टनम में साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस देश में 150 साल पुरानी मरी माता मंदिर को ध्वस्त किया गया है साथियों? तो पाकिस्तान के कराची में यह स्थित था मरी माता मंदिर, जिसे ध्वस्त कर दिया गया है। अब यह मंदिर पाकिस्तान में था। पाकिस्तान में कहाँ? कराची में था। तो पाकिस्तान की राजधानी क्या है? इस्लामाबाद। पाकिस्तान के प्रेसिडेंट कौन है? आरिफ अलवी। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर कौन है? शहबाज शरीफ। और पाकिस्तान के अभी सेना प्रमुख कौन बने हैं? तो लेफ्टिनेंट जनरल असीम मुनीर बने हैं साथियों। कौन बने हैं? तो लेफ्टिनेंट जनरल असीम मुनीर। अब अगला प्रश्न आपका है, विंबलडन 2023 में पुरुष एकल फाइनल किसने जीता है साथियों? तो कलासो अल्कराज ने जीता है साथियों। किसने? तो कलासो अल्कराज ने जीता है। और उप विजेता कौन था इसमें? तो नोवाक जोकोविच साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, आपदा राहत कोष वेबसाइट किसने लॉन्च किया है? तो साथियों हिमाचल प्रदेश ने ये लॉन्च किया है आपदा राहत कोष वेबसाइट। अब हिमाचल प्रदेश ने लॉन्च किया है तो हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला। और शिमला में है केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान। यहाँ के गवर्नर हैं शिव प्रताप शुक्ल और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं सुखविंदर सिंह सेखो। यहाँ पे राज्यसभा तीन है और लोकसभा चार है। ग्रेट हिमालयन राष्ट्रीय उद्यान और रोहिला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो हिमाचल प्रदेश में है। चमेरा जल विद्युत परियोजना रावी नदी पर है। चंद्रताल झील और सूरजताल झील हिमाचल प्रदेश में है। कोल्ड डेजर्ट जैवमंडल हिमाचल प्रदेश में है। साबरा कुड्डू जल विद्युत परियोजना पब्बर नदी पर है साथियों। किस नदी पर है? तो पब्बर नदी पर। अज्ञात शवों की पहचान के लिए डीएनए डेटाबेस तैयार करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? तो हिमाचल प्रदेश बना है साथियों। कौन बना है? तो हिमाचल प्रदेश। ये था साथियों आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। कल मैंने आपसे पूछा था कि जी ट्वेंटी ऊर्जा परिवर्तन कार्य समूह की बैठक का आयोजन किस राज्य में होगा? तो गोवा में होगा। और गोवा में ही सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल का भी साथियों आयोजन होगा। अब गोवा में होगा साथियों, तो आपको बताना है गोवा के बारे में। मैंने कई बार बताया है कि गोवा के बारे में मैंने कितना बार बताया आपको, तो आज बताना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों गोवा के बारे में। आज का आपका प्रश्न है जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। हाल ही में किस देश ने अपना खुद का operating system open Kylin launch किया है साथियों? तो ओपन काइलिन जो लॉन्च किया है ये किस देश ने लॉन्च किया है और उस देश के बारे में जो भी आप जानते हो सारी बातें आपको बतानी है कमेंट बॉक्स में। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।